पैसिव यूथनेशिया यानी कोई व्यक्ति जो लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर है और उसका जीवन उसी तरह से चल रहा है, उसके परिवार की या उसकी खुद की सहमति से अगर उसने होशो हवास में रहते हुए ऐसी बात लिखी हो तो दोनों ही सूरतों में जो उसका केयर करने वाले लोग हैं, अगर उनको लगता है कि अब इनका जीवित रहना सही नहीं है या जीवन की कोई आशा नहीं बची है, तो लाइफ सपोर्ट सिस्टम को हटाकर उसे शांतिपूर्वक मर जाने देना, इसे पैसिव यूथनेशिया कहते हैं। लंबे समय से ये कानूनी चर्चा का विषय रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने इसे मान्यता भी दी है, लेकिन उस तरह से अभी भी ये लागू नहीं हो पाया है। और अरुणा शानबाग मामला खास तौर पे जो था, जो मुंबई के एक हॉस्पिटल में बरसों तक कोमा में पड़ी रही एक नर्स का मामला था, वहां पर भी सुप्रीम कोर्ट ने इसे माना था, पर ऐसे मामले देश भर में कम ही देखने को मिलते हैं। ऐसा ही एक मामला अब सुप्रीम कोर्ट में आ गया है एक मरीज का, जहां पर कि उसके परिवार ने खुद पैसिव यूथनेशिया की यानी लाइफ सपोर्ट सिस्टम को हटाकर उसे मृत्यु देने की मांग सुप्रीम कोर्ट से की है। हमारे साथ मामले के वकील मनीष जैन है, उनसे बात करते हैं। जैन साहब, ये बताइए, मैंने विषय ठीक समझाया दर्शकों को? यही होता है पैसिव यूथनेसिया?
हाँ हाँ, ये लगभग यही होता है जो आपने समझाया।
ठीक है। अब मुझे ये बताइए कि इसको कानूनी अधिकार बिल्कुल पूरी तरह से ये अभी भी नहीं बन पाया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं एडमिट कर चुका है अरुणा शानबाग केस में। क्या आपका केस है, किसके लिए ये केस है और आज क्या हुआ?
देखिए, हरीश राणा नाम का एक व्यक्ति है जो पिछले 11 साल से बेड पे है और 2013 में वो पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में पढ़ता था। वहाँ पीजी में फोर्थ फ्लोर से वो गिर गया, गिरा दिया गया, तो उसकी जो नर्व सिस्टम है वो बिल्कुल डैमेज हो गया, हेड डैमेज हो गया। और उसके बाद डॉक्टर्स की रिपोर्ट आई, फाइनल सर्टिफिकेट इशू हुए कि वो हंड्रेड परसेंट वेजिटेटिव स्टेट है, मतलब कि उसके सर्वाइविंग के चांस बहुत कम है, लेकिन फिर भी 11 साल से वो बेड पे है। और 11 साल से उसके माता-पिता लगातार अपनी पूरी ताकत से उसकी सेवा कर रहे हैं, अपना जो भी कुछ खर्च होता है वो भी कर रहे हैं, और धीरे-धीरे वो भी करते करते बूढ़े हो गए। इतनी एज नहीं है, लेकिन क्योंकि सेवा करते करते, और एक लाश जो जिंदा है घर पे, उसकी सेवा करने में उन्हें बड़ी दिक्कत हो रही है। तो उसकी माँ ने स्पेशली जो आ, सारी होप छोड़ चुकी है, उसने कहा है कि अब हम जाते हैं इथनेशिया के लिए, पैसिव इथनेशिया के लिए जो अवेलेबल है भारत में, और इसलिए उन्होंने हाई कोर्ट में, दिल्ली हाई कोर्ट में फाइल किया था और हाई कोर्ट ने डिसमिस कर दिया ये कहते हुए कि भाई कोई लाइफ सपोर्ट उसको नहीं है। हम उसी चीज़ को थोड़ा और इलेबोरेट करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट आए कि क्या feeding tubes, urine pipes, catheter, suction pipe, ये इतने सारे पाइप क्या मशीन नहीं है? क्या सिर्फ वेंटिलेटरी मशीन है? अगर वो मशीन है तो ये क्यों मशीन नहीं है? अगर ये फूड ट्यूब ना हो तो वो मुंह से खाना नहीं खाता, उसका पूरा शरीर कहीं भी मूवमेंट नहीं करता है, तो क्यों
नहीं, वो क्या मतलब उनको होश है या होश में भी नहीं है वो?
वो किसी भी तरह का कोई रिएक्शन नहीं है, जैसे पड़ा है चौबीसों घंटे वैसे ही पड़ा रहेगा, उसे ना अपने सूसू का पता लगता है, ना पोटी का पता लगता है, ना खाने का पता लगता है। और अगर भूखा भी रह जाए दो दिन तो वो रिएक्ट ही नहीं करेगा कि मुझे भूख भी लग रही है। तो इस तरह की सिचुएशन है और उस सिचुएशन में हमने कोर्ट से डिमांड करी है।
लेकिन एक बात बताइए, इससे भी ज़्यादा बुरी स्थिति थी अरुणा शानबाग की, जिस केस का हमने हवाला दिया, सुप्रीम कोर्ट ने वहां पर अलाउ नहीं किया था। उसका एक और कारण था कि एक पत्रकार थी, वो मांग कर रही थी, जबकि उनकी केयर करने वाले वो अस्पताल की जो नर्सें थीं वो केयर कर रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने खैर उस पत्रकार, महिला पत्रकार के अधिकार को भी नहीं माना कि आप कौन हैं। लेकिन पैसिव युथनेसिया अभी तक हुआ नहीं है। लिविंग विल की अनुमति ज़रूर दी है कोर्ट ने कि मैं अगर चाहूँ तो लिख दूं अपने होशो हवास में कि कल को मैं ऐसी स्थिति में पहुंचूं तो मुझे जिंदा ना रखा जाए, वो भी डॉक्टर तय करेंगे। तो पैसिव युथनेसिया अभी तक हुआ नहीं है। कैसे आप लोग, और ख़ास तौर पे यहाँ पर डॉक्टरों ने ये नहीं कह दिया है कि ये अब कभी नहीं ठीक होगा, तो आप कैसे उम्मीद कर रहे हैं कि इसमें आपकी मांग को सुना जाएगा?
देखिए, आपने अरुणा शानबाग की बात करी है, आप जजमेंट में पढ़िए, उसमें ये बहुत स्पेसिफिक है कि अरुणा शानबाग को अगर आप खाने में उसके पसंद की कोई चीज़ें नहीं देती तो रिएक्ट करती थी, वो बोल नहीं पाती थी तो लेकिन पता लग जाता था कि उसको खाना अच्छा लग रहा है, इसमें अच्छा नहीं लग रहा है। इस केस में वो भी नहीं है, क्योंकि ट्यूब से फीडिंग हो रही है तो उसे पता ही कुछ नहीं कि हो क्या रहा है मेरे साथ, वो बिल्कुल रिएक्ट नहीं करता। और इसीलिए हम पैसिव यूथनेसिया में आए हैं डिमांड करने के लिए कि आप देखिए उसकी सिचुएशन, क्योंकि हर केस की फुटिंग अलग अलग होती है और हर फुटिंग के हिसाब से जजमेंट पास किया जाता है।
आज जब आपका केस लगा, समझ में आ गया कि परिवार, क्या ये चंडीगढ़ में ही रहते हैं?
नहीं नहीं नहीं, दिल्ली में रहते थे, फिनेंशियल दिक्कतों की वजह से और उसकी केयर करने की वजह से दिल्ली का मकान बेचा और वो गाज़ियाबाद में फ़िलहाल रहते हैं क्योंकि वहाँ एम्बुलेंस वगैरह पहुँच सकती है, दिल्ली वाले मकान तक नहीं पहुँच सकती थी।
और मैंने सुना है कि आप लोग पहले हाई कोर्ट भी गए थे, वहां से मना, दिल्ली हाई कोर्ट गए थे?
दिल्ली हाई कोर्ट ही गए थे, वहाँ से डिसमिस कर दिया गया। बस उसमें एक थोड़ी सी बात ये थी कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने माना था कि वो किसी लाइफ सपोर्ट सिस्टम पे है ही नहीं, वो खुद से अपनी केयर कर सकता है, जबकि इस सिचुएशन में ना तो वो केयर कर सकता है और वो फीडिंग ट्यूब्स के साथ जीवन जी रहा था।
चलिए एक आखिरी बात, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो ये अपने आप में ऐतिहासिक होगा, क्योंकि ऐसा मामला अभी तक हुआ नहीं है। आ, सुप्रीम कोर्ट में जब आपका मामला आया, क्या सीधे सीधे कोर्ट ने नोटिस कर दिया या कुछ बातें कही, कुछ आपसे जानना चाहा, क्या हुआ कोर्ट में, जरा बताइए।
ढेर सारी बातें हुई, एक मिनट की बात नहीं है, कई सारी बातें जस चीफ जस्टिस साहब ने पूछी कि पहले तो बताओ कि वो सिचुएशन क्या है, तो मैंने सिचुएशन डिस्क्राइब करी। उसके बाद सिचुएशन के बाद उन्होंने कहा कि अगर ये ट्यूब अगर हम निकाल भी देते हैं तो क्या ये पता मालूम है कि कितनी जल्दी वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि लाइफ सपोर्ट पे तो रहता है कि जल्दी हो जाएगा, लेकिन उसमें तो पता भी नहीं लगेगा कितना टाइम लगेगा। दूसरा, फिर उनकी फिनेंशियल कंडीशन भी मैंने डिस्क्राइब करी, फिर उसका मूवमेंट के बारे में बताई और हाई कोर्ट, और मैंने स्ट्रॉन्गली एक क्वेश्चन हमने रेज़ किया है कि जो मैं जो लाइफ सपोर्ट की जो डेफिनेशन है, क्या उसमें फीडिंग ट्यूब और इसको शामिल किया जा सकता है कि नहीं, क्योंकि वो तो सिर्फ उसी पे ही है, वेंटिलेटर पे तो है ही नहीं। तो उस सिचुएशन में कोर्ट ने मानवीय आधार पर नोटिस इशू किया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बोला है कि देखो इसमें क्या कर सकते हैं, क्योंकि it's a very tough case. कई बार चीफ जस्टिस ने ये बात कही कि बड़ा टफ केस है और इस सिचुएशन में हम क्या ही कर सकते हैं, लेकिन फिर भी नोटिस किया उन्होंने मानवीय आधार पर। और, और हमने डिमांड की है पिटीशन में कि आ, बच्चे को मतलब हरीश राणा को हॉस्पिटलाइज कर दिया जाए, एम्स में भर्ती किया जाए, जिससे वो कम से कम फिनेंशियल और मेडिकल के खर्चे उनके मीट आउट हो सकें और वो वहाँ से भी उसकी टेकिंग केयर कर सकें।
अच्छा, यानी आप ये भी कह रहे हैं कि अगर आ, सुप्रीम कोर्ट नहीं मानता है पैसिव यूथनेशिया की मांग को और शायद न भी माने, तो कम से कम माता-पिता को इस चीज़ से मुक्त किया जाए कि वो कब तक ये बोझ उठा पाएंगे, तो सरकार फिर वो ध्यान दे और उसको एम्स में रखा जाए। ठीक है। अच्छा, कितनी उम्र हो गई है अभी इनकी, हरीश की?
हरीश लगभग इकतीस बत्तीस साल का हो गया है। ये पिछले ग्यारह बारह साल से वो बेड रिडन है और बड़े बड़े मतलब वो बेड श्योर हो चुके हैं उसको, और अगर कोई देख लेता है तो वो घबरा जाता है। मतलब मीडिया के कई लोग पहले भी जा चुके हैं तो देख के आते तो वो भी थोड़ा सा विचलित हो जाते हैं उसकी हालत को देख के।
परिवार में माता-पिता के अलावा?
माता पिता है, एक भाई है, एक सिस्टर, उसकी शादी कर दी, आ, तो ये इतने ही सारे लोग हैं, बस सारे के सारे पर उसी की सेवा में लगे रहते हैं।
अब अगली तारीख क्या है आपके मामले?
अगली तारीख अभी मुझे मालूम नहीं, लेकिन दो वीक का टाइम दिया है, बाकी तो आज ऑर्डर अपलोड हो जाएगा तो पता लग जाएगा।
तो पैसिव यूथनेशिया के बारे में मैंने आपको बताया था कि वो क्या होता है, लेकिन यहाँ पर मामला थोड़ा सा अलग है। वो पूरी तरह से लाइफ सपोर्ट सिस्टम में नहीं माना है। जो याचिकाकर्ता, जिनके लिए याचिका दाखिल की गई है परिवार की तरफ से उनको, क्योंकि वो वेंटिलेटर पे नहीं है, तो ऐसे में आ, सुप्रीम कोर्ट के पास भी इस सवाल का जवाब नहीं था कि एकदम से इस मामले में क्या किया जाए। केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया गया है और कहा गया है कि आप बताएं कि इसमें क्या स्थिति है और उसमें क्या किया जा सकता है, और अगर पैसिव यूथनेशिया नहीं दिया जा सकता है इस मरीज को तो कम से कम एम्स में उसे रखा जाए ताकि माता-पिता और परिवार के ऊपर से भी वो आर्थिक बोझ और भावनात्मक बोझ कम हो सके। ये तमाम मांगे की गई है। दो से तीन हफ्ते के बाद मामले की आगे की सुनवाई की उम्मीद है। Nipun Sehgal, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.